ये सोच कर अपने बच्चों के जीवन को दुख भरा न बनाएं कि आपको उनसे वो चीज़ें हासल करवानी है जो आपने हासल नहीं कि आप कोई बॉस नहीं है आप उनके मालिक नहीं है आपके बच्चे को एक दोस्त चाहिए जो उन तक पहुँचे जो उनके साथ खेले पिछले 25 सालों में माता पिता होने के पूरे तरीके में काफी बदलाव आया है शायद जब मैं बड़ा हो रहा था मेरे उपर तुने मगर आम तोर पर ही उस पीढ़ी के उपर माता पिता का प्रभाव 60 से 70 प्रतिशत था और लगभग 30 प्रतिशत प्रभाव स्कूल और बा सिवा इसके कि आप क्या पढ़ते हैं आप कहीं किसी फिल्म थेटर में क्या देखते हैं तब कहीं भी कोई वीडियो नहीं चल रहा था ठीक है एक नई चीज है लेकिन ये संबंधा बुल्टा हो गया है आज आपका प्रभाव बच्चे पर जादा से जादा 25 से 30 प्रतिशत है वे हर जगह के सभी तरह के प्राणियों से प्रभावित हो रहे हैं वो किस तरह के हैं उनका उद्देश्य क्या है आपको नहीं पता स्कूल के शिक्षकों का शायद ही कोई प्रभाव है जीते जागते दोस्त का और पडोसियों का प्रभाव भी मुश्कल से ही है कोई कही और से उन पर बहारी प्रभाव रखता है तो इसे ध्यान में रखते हुए अगर आप क्यूंकि दुनिया के सभी लोगों में से एक मा होने के नाते हम मानते हैं कि आपके दिल में अपने बच्चे के लिए सर्वोत तमहित है तो जब ऐसा है तो आपका प्रभाव सबसे जादा होना चाहिए लेकिन जिस पर आप सोचेंगे कि मैं माता पिता हूँ ऐसा नहीं हो पाएगा क्यूंकि माता पिता एक कठोर बॉस की तरह होते हैं जिन्हें कोई पसंद नहीं करता अगर आपका बच्चा कुछ पताना चाहता है तो वो जाकर अपने दोस्तों को बताएगा क् इसके दोस्त समझदार हैं माता पिता थोड़े आपको बता है वे कुछ भी नहीं समझते हैं वो किसी दूसरी दुनिया से हैं ऐसा मत कीजिए आपके बच्चे को एक दोस्त की ज़रूरत है एक बॉस की नहीं उन्हें कोई बॉस नहीं चाहिए उन्हें एक दूस्त चाहिए कोई ऐसा जो उन तक पहुँचे, जो उनके साथ खेले, जो जीवन के लिए बिल्कुल उनके जैसा ही उत्साही हो ओ, मैं एक माता पिता हूँ, जादतर माता पिता इसे ऐसा लेकर चल रहे हैं, जैसे कि वो कोई भारी बोज उठा रहे हो मेरे बच्चे ये हो जाएगा, उनका करियर जाने क्या होगा लगबग 32-30 साल पहले, जब मैं चेन नहीं में, मेरे पहले प्रोग्रामों में से एक इनर इजिनेरिंग प्रोग्रेम करवा रहा था तब एक आदमी, सुबह सुबह की क्लास में, अपनी बेटी के भविश्य को लेकर बहुत चिंतित था एक्जैम शुरू होने वाले हैं और वो लड़की अपनी पढ़ाई पर ध्यान नहीं दे रही वो बहुत चिंतित था कि उसके भविश्य का क्या होगा और सब कुछ मैंने इस आदमी को देखा, वो काफी यंग लग रहा था, उसकी बेटी की उम्र कितनी होगी मैंने उससे पूछा, आपकी बेटी की उम्र क्या है? उसने कहा, चार साल मैंने कहा, अरे मूर्ख इंसान, तुम बच्चे के लायक ही नहीं हो चार साल की लड़की, आप उसके भविश्य को लेकर चिंते थे वो अपना हूवर्प नहीं कर रही है, वो अपनी पढ़ाई पर ध्यान नहीं दे रही है वो गनित ठीक से नहीं सीख रही है उसके सिर्फ 98 आ रहे हैं, बाकी 2% गायब है मैं कह रहा हूँ, ये बकवास है ऐसा सोच कर अपने बच्चों के भविश्य को दुख भरा न बनाएं कि आपको उनसे वो चीज़ें हासल करवानी हैं, जो आपने हासल नहीं की बच्चे इसके लिए नहीं हैं, वो आपके माध्यम से आते हैं, वे आपसे नहीं आते ये सोभग्य है कि आपके माध्यम से एक और जीवन का जन्म हुआ इस सोभग्य का हमेशा आदर करें और देखें कि आप सबसे अच्छा क्या कर सकते हैं आप कोई बॉस नहीं है, आप उनके मालिक नहीं है, ये एक बड़ा सौभग्य है कि आपको दूसरा जीवन इसकी शुरुवात से ही देखने को मिल रहा है, इसे साकार करने के लिए सबसे बेहतर पालन पोशन करें, सबसे अच्छा आप ये कर सकते हैं कि अपने घर में ऐसा मा अगड़ा क्या है, ये चीज़ें उन्हें कभी न दिखें, वो आनन्द और प्रेम के माहौल में बड़े हों, यही काफी है, आपको उन्हें कोई बेकार का ग्यान सिखाने की जरूरत नहीं है, वे अच्छे से बड़े होंगे, क्योंकि यही वो पोशन है जो खुद को ढ़ ले के लिए जीवन को जरूरी होता है